नमस्कार and welcome to Udaan of success. आज हम pipe and cistern नल और टंकी का सेकंड पार्ट डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम फर्स्ट पार्ट डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें हमने बेसिक लेवल के क्वेश्चंस को देखा, बेसिक लेवल के क्वेश्चन सॉल्व किए। इसमें आज हम एडवांस लेवल के क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखेंगे कि इस टाइप के क्वेश्चन कैसे सॉल्व करते हैं। तो आज हम बेसिक लैंग्वेज और बेसिक कंसेप्ट के साथ में समझेंगे कि किस तरह से इस टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe the channel and press the bell icon. First question कह रहा है, किसी टंकी में समान क्षमता के चार नल एक समान ऊंचाई पर लगाए गए हैं। पहला नल टंकी के बिल्कुल नीचे लगा हुआ है और चौथा नल टंकी के 3/4 ऊंचाई पर लगा हुआ है। तो ज्ञात करो कि टंकी कितनी देर में खाली हो जाएगी अगर पहला नल टंकी को 12 घंटे में खाली कर सकता है। देखो, इसमें तीन कंडीशन दी गई है जो हमें ध्यान देनी होगी। पहला ये कि चार नल लगे हुए हैं, लेकिन अब इसमें क्या है, चार नल लगे हुए हैं और क्या है, पहला नल जो है वो टंकी के बिल्कुल नीचे लगा हुआ है, टंकी के बिल्कुल नीचे लगा है, और जो चौथा नल है वो टंकी के 3/4 ऊंचाई पर यानी ऊपर लगा हुआ है। और चौथी कंडीशन ये दे रखी है कि पहला नल जो है इसको 12 घंटे में खाली कर सकता है, यानी तली का जो नल है, तली पर जो नल लगा हुआ है वो अकेला अगर चलेगा तो ये 12 घंटे में खाली कर सकता है। तो देखते हैं, मान लो ये कोई एक टंकी है, ये कोई टंकी है। अब इसमें बोला गया है कि चार नल लगे हैं, तो अब आपको देखना होगा। अब लेकिन एक क्वेश्चन और यहाँ पर उठता है कि ये टंकी की क्षमता कितनी होगी। क्वेश्चन तो ये उठता है कि टंकी की क्षमता कितनी होगी। तो अब यहाँ पर हम देखेंगे ये क्वेश्चन कह रहा है कि जो पहला नल है वो 12 घंटे में खाली कर रहा है। तो मान लो कि अगर ये पहला नल जो है, पहला नल जो 12 घंटे में खाली कर रहा है, 12 घंटे में खाली कर रहा है। अगर मान लो कि अगर एक घंटे में एक यूनिट खाली करता है तो इसकी क्षमता कितनी हो जाएगी, 12 लीटर।
12 लीटर हो जाएगी। अगर इसको हम 4 पार्ट में डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, एक कॉलम में 3 लीटर पानी आएगा। यानी अगर मान लो इसमें 3 लीटर पानी है, इसमें 3 लीटर है, तो इसमें भी 3 लीटर होगा और इसमें भी 3 लीटर होगा और इस ऊपर जो बचा हुआ पार्ट है इसमें भी 3 लीटर पानी होगा। यानी 4 पार्ट में हमने डिवाइड कर लिया इसको। अब क्वेश्चन ये कह रहा है कि जो चौथा नल है वो पहला नल टंकी के बिल्कुल नीचे, यानी पहला नल जो है वो यहाँ पर लगा हुआ है, ये फर्स्ट नल है, ये पहला नल है, पहला नल है ना, और यहाँ पर ये सेकंड है, यहाँ पर सेकंड होगा, यहाँ पर थर्ड होगा और यहाँ पर ये फोर्थ नल हो जाएगा। और यही क्वेश्चन कह रहा है कि टंकी के 3/4 पार्ट पर, यानी इस जगह पर चौथा नल लगा हुआ है। तो अब देखा हमने कि ये नल लगा दिए गए चारों नल। अब देखो कि इस वाले में सबसे ऊपर वाला पार्ट जो है 3 लीटर, अगर इसको खाली करना होगा तो ये कितना कौन कौन खाली करेगा, ये चारों नल काम करेंगे इसमें, ये चारों नल काम करेंगे, सभी नल चलेंगे, क्योंकि ये ऊपर वाला पार्ट है, नल नीचे के भी जितने चारों नल हैं ये सभी काम करेंगे। तो ये बताओ कि पहले नल को खाली करने के लिए वो पहले पार्ट को, यानी 3 लीटर पानी है ये, और इसे खाली करने के लिए कितने नल लगाएंगे बताओ, 4 नल। और 4 नल काम कर रहे हैं इसमें। अब देखो जब ये पहला पार्ट खाली हो गया, इसके बाद नीचे वाला पार्ट बचा, यानी ये तीसरा पार्ट बचा। अब इसके लिए खाली करने के लिए नल कितने बचेंगे, ये 3 नल बचेंगे नीचे वाले, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड, क्योंकि चौथा नल जो है वो तो ऊपर सूखी हुई टंकी पर लटका रह गया और यहाँ से तो ये अब खाली नहीं कर पाएगा, तो चौथा नल अलग हो जाएगा, यानी ये 3 नल बचेंगे। और यहाँ पे ये 3 लीटर अगला पानी है, इसे खाली करने के लिए कितने नल काम करेंगे इसमें, 3 नल। अब अगला 3 लीटर जो पानी बचेगा, अब देखो सेकंड पार्ट में, सेकंड वाला ये वाला, इसमें देखा हमने कि 3 लीटर पानी खाली करने के लिए 2 नल काम कर रहे हैं, क्योंकि ऊपर के 2 नल सूखी टंकी पर रह गए, खाली टंकी जो है ऊपर जितनी खाली हो चुकी है उस पर लटके रह गए, वो नहीं खाली करेंगे। तो नीचे वाले कितने बचे, 2 नल बचे। जब 2 बचे, अब लास्ट वाला पार्ट देखेंगे, ये 3 लीटर पानी है, इसे तो अकेला नल खाली करेगा, जो लास्ट वाला नल बचा है वो खाली करेगा। तो यहाँ से देखा हमने कि ये सीक्वेंस हमें मिला कि पहले 3 लीटर पानी को चारों नल खाली कर रहे थे, सेकंड 3 लीटर पानी को 3 नल खाली कर रहे थे, और उसके अगला नेक्स्ट पार्ट जो है वो 3 लीटर पानी को 2 नल और लास्ट 3 लीटर पानी को अकेला नल खाली कर रहा है। तो अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, इसका एलसीएम हो जाएगा 12। अगर हम इसका एलसीएम लेंगे 12 हो जाएगा, तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा 9, यानी 4 से डिवाइड करोगे 3 3 टाइम्स, तो 3 3 9 प्लस 12 प्लस 18 और प्लस 1 से 12 को डिवाइड करोगे तो 12, 12 3 जा 36, 36। यानी यहाँ से हमें क्या मिला कि इसको अब सॉल्व करेंगे तो जो भी आएगा वो हमारा आंसर होगा। तो यानी देखते हैं अब इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो ये क्या मिलेगा हमें, यहाँ से मिलेगा इक्वल टू कितना 9 प्लस 2 1, और यहाँ से ये कितना हो गया 5 7 75 अपॉन 12। अगर इसको और सॉल्व करोगे तो ये हमें क्या मिल जाएगा 6 3 बाई 3 बाई 12 आएगा। तो इसको और सॉल्व कर दोगे और ये क्या हो जाएगा, यहाँ से मिलेगा हमें 6 1 बाई 4, 6 1 बाई 4, और यही इसका आंसर हो जाएगा 1/4 घंटे। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दो नल ए और बी किसी टंकी को क्रमशः 60 मिनट और 75 मिनट में भर सकते हैं। एक निकासी नल भी है। अगर तीनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो टैंक 50 मिनट में भर जाता है। तो भरी हुई टंकी को खाली करने में कितना समय लगेगा? अब देखो यहां से देखेंगे कि ए, अगर कोई यहाँ पर ए नल है, एक बी नल है और एक सी नल भी है जो निकासी का नल है। अगर तीनों को एक साथ खोला जा रहा है तो मतलब ए प्लस बी, अब जो सी काम करेगा वो तो नेगेटिव करेगा यानी खाली करेगा, तो इसको माइनस लगा देंगे, माइनस सी, यानी वो खाली कर रहा है, भर नहीं रहा है, इसलिए इसको माइनस लगा देंगे। अब ए कितने में 60 मिनट में भर सकता है, बी इसको 75 मिनट में भर सकता है और A plus B minus C यानी तीनों को एक साथ खोला जा रहा है तो ये 50 मिनट में, ये 50 मिनट में कर रहे हैं। तो अगर हम इनसे एलसीएम की बात करें तो एलसीएम क्या मिलेगा हमें, एलसीएम हो जाएगा 300, एलसीएम 300 हो जाएगा। अगर हम 60 से डिवाइड करेंगे यानी ए की क्षमता निकालेंगे तो 60 से डिवाइड करने पर हमें क्या मिलेगा, यहाँ पर 5 मिलेगा। और बी की क्षमता निकालने के लिए 75 से 300 को डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा यहाँ पर 4, और अगर हम 50 से डिवाइड करें तो ये 6 मिलेगा। यानी यहाँ से हमें क्या मिला, एक चीज मिली हमें कि अगर दोनों तीनों एक साथ काम करते हैं तो ये 6 यूनिट काम कर पाते हैं, लेकिन दोनों अगर एक साथ काम करते हैं, ए और बी काम करते हैं एक साथ, तो 9 यूनिट करते, यानी कुछ तो कम कर रहा है। सी कितना कम कर रहा है, अब यहाँ से देखें तो यहाँ से यानी A plus B plus C, यानी सी की क्षमता निकालेंगे, सी की क्षमता की बात करें तो कितना हो जाएगा, सी की क्षमता देखो यहाँ पे कितना टोटल कितना है 6, यानी A plus B minus C ये कितना, देखो A plus B का इन दोनों का कितना है 4, 5 प्लस 4 यानी 9 हो जाएगा, 9 हो जाएगा। अब माइनस सी इसमें टोटल कितना है, अब इसमें देखेंगे तो 6, यानी सी की क्षमता में कितनी मिल गई 3, सी की क्षमता में 3 मिल गई। वो कैसे कि 9 यूनिट काम कर रहे हैं, 9 यूनिट काम कर रहे हैं ये ए प्लस बी मिलकर, और सी को अगर साथ में ले लिया जाए तो 6 यूनिट काम करते हैं, 6 यूनिट काम करते हैं, तो कितने यूनिट का डिफरेंस आया, 3 यूनिट का। तो 3 यूनिट जो है नेगेटिव में ये काम करेगा, यानी निकासी का काम करेगा। तो बोला गया है तो सी कितने समय में इस टंकी को खाली कर देगा। तो अकेले सी की बात करें तो ये देखते हैं क्या हो जाएगा, यहाँ से बन जाएगा अकेले सी की क्षमता की वो टाइम की बात करें तो क्या मिलेगा हमें, यहाँ से मिलेगा C equal to अकेले सी की बात कितना 300 अपॉन 3 कर देंगे तो ये मिलेगा हमें 100 यानी 100 मिनट।
इन 100 मिनट में सी अकेला इस टंकी को खाली कर सकता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दो नल किसी टंकी को क्रमशः 5 और 20 घंटे में भर सकते हैं। दोनों को एक साथ खोला गया और पाया गया कि टंकी में रिसाव के कारण इसे भरने में 1 घंटा ज्यादा लगा। यानी दो नल थे, वो अलग अलग अगर चलाए जाए तो 5 घंटे में और 20 घंटे में भर सकते हैं, लेकिन दोनों को खोला गया है, एक साथ खोल दिया गया तो उस टंकी में रिसाव हो रहा था, उस टंकी में रिसाव हो रहा था, जिसके कारण इन्हें भरने में जितना टाइम लगता उससे 1 घंटा ज़्यादा लग गया। तो ज्ञात करो जब टंकी भरी होगी तब रिसाव से वह कितनी देर में खाली हो जाएगी। अब देखो यहाँ पर फिर से वही, पहले तो हमें सी की क्षमता भी निकालनी पड़ेगी, यानी रिसाव कितना कर रहा है, रिसाव कितना हो रहा है यह भी तो निकालना पड़ेगा। तो क्या करेंगे, पहले ए और बी की क्षमता निकालें, यानी दो नल हैं तो मान लो कोई भी दो नल है, नाम ले लिया ए एंड बी। अब तीसरा नल भी है, तीसरा मतलब लीकेज है, तो लीकेज को A plus B minus C कर दें, यानी लीकेज है तो एल कर दो सी कर दो, यानी कोई तीसरा नल समझ लो उसमें सी है तो वो लीकेज कर रहा है। तो अब यहाँ से देखें कि ए कितने में 5 घंटे, बी 20 घंटे, लेकिन अभी तक यहाँ पे A plus B minus C का कंबाइन का तो दिया नहीं गया, क्यों कि यहाँ पर अभी हमने इनकी क्षमता निकाली। अगर हम इसके एलसीएम की बात करें तो हमें क्या मिलेगा 20। अगर ए की क्षमता निकालें तो 5 से डिवाइड करने पर 20 को हमें 4 मिलेगा और 20 से डिवाइड करने पर हमें 1 मिलेगा, यानी बी की क्षमता 1 यूनिट पर घंटे है और ए की क्षमता 4 यूनिट पर घंटे है। तो यहाँ से अगर हम सी की क्षमता निकालें, यानी ए प्लस बी कितना हो रहा है, यहाँ पर अगर देखें तो ए प्लस बी कितना हो रहा है 4 प्लस 1 यानी 5 यूनिट, यानी 5 यूनिट काम कर रहे हैं। अगर इनको टाइम कितना मिले लगेगा एक साथ काम करें तो 20/5 कर देंगे तो ये क्या मिलेगा 4 घंटे, यानी 4 घंटे में ये खाली कर सकते हैं अगर दोनों को एक साथ चला दिया जाए। लेकिन क्वेश्चन कह रहा है कि इस रिसाव के कारण 1 घंटा ज़्यादा लग गया, तो 1 घंटा अगर इसमें हम ऐड कर देंगे तो यहाँ पर हमें क्या मिल जाएगा, ये 5 मिलेगा। बताओ ये 5 घंटे में खाली कर रहे होंगे तीनों मिलकर, भरेंगे, तीनों भरेंगे, अगर तीनों एक साथ नल चलाए जाएंगे तो क्या होगा 5 घंटे लगेंगे, यानी लीकेज सहित। तो ये इनका क्षमता कितना हो जाएगा 4, यानी 1 घंटे में 4 यूनिट काम करेंगे, 4 यूनिट काम करेंगे। अब बोला है रिसाव अकेला कितनी देर में इस टंकी को खाली कर देगा, तो पहले रिसाव की क्षमता निकालें। तो रिसाव की क्षमता की बात करें तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, C equal to क्या मिलेगा हमें, C equal to क्या है यहाँ पे टोटल देखो 5, यानी ए प्लस बी की क्षमता कितनी थी 5, यानी अगर सी की क्षमता निकालेंगे हम तो ये क्या निकाल हो जाएगा A plus B minus C divided by A plus B minus C, यानी कि हमें क्या मिला ए प्लस बी की क्षमता कितनी है 5 माइनस इन तीनों की संयुक्त क्षमता कितनी है 4 यूनिट, तो यहाँ से क्या मिला इक्वल टू 1, यानी सी की क्षमता हमारी कितनी हो गई, सी की क्षमता हो गई C equal to 1 unit, यानी 1 यूनिट ये एक घंटे में खाली करता है। तो अब बोला गया है तो पूरी टंकी भरी हुई हो तो ये कितनी देर में खाली कर देगा, तो यहाँ से देखें तो ये कितना हो जाएगा, तो सी की टोटल टाइम बताइए, तो C total time equal to time taken by C equal to हो जाएगा 20 अपॉन 1 इक्वल टू 20 घंटे, 20 घंटे, और यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 20 घंटे। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है तीन नल ए बी सी किसी टंकी से जोड़े गए हैं, ए और बी क्रमशः 20 और 30 घंटे में भर सकते हैं और तीसरा पाइप सी इसे 45 लीटर पर मिनट निकालता है। अगर तीनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी 15 घंटे में भर जाती है, तो टंकी की क्षमता बताओ। अब आपको एक बात ध्यान देनी होगी कि यहाँ पर इनकी क्षमता दे दी गई है ए कॉमा बी की, ए और बी की तो क्षमता दे दी गई, लेकिन सी का बोला गया है कितना 45 लीटर पर घंटा ये प्रति मिनट पर मिनट पानी निकालता है, ये निकालने की क्षमता है इसकी, लेकिन घंटे में तो कोई क्षमता नहीं दी गई है। और आगे बोला गया है कि अगर तीनों नल एक साथ खोल दिए जाएं तो टंकी 15 घंटे में भर जाएगी। तो देखते हैं, तो टंकी की क्षमता बताओ, यानी टंकी की क्षमता बतानी है। तो देखो ए बी और तीनों नल एक साथ खोले जाएंगे तो ए प्लस बी यानी ये तो पॉजिटिव कम करेंगे और सी खाली कर रहा है तो इसको माइनस कर लगा देंगे साइन, इतना करेंगे। यानी ए कितने घंटे में, 20 घंटे में, बी 30 घंटे में, और अगर तीनों एक साथ काम करें तो 15 घंटे में इस टंकी को भर सकते हैं। तो इनका अगर हम एलसीएम की बात करें तो एलसीएम हमें मिलेगा 60 मिलेगा। अगर 20 से डिवाइड करने पर हमें यहाँ पे 3 मिलेगा, यानी ए की क्षमता हमें 3 मिल गई, 3 यूनिट प्रति घंटे वो पानी भरता है। और बी की क्षमता की बात करें तो 30 से डिवाइड करने पर हमें 2 मिलेगा, यानी बी 2 यूनिट प्रति घंटे पानी भरता है। और A plus B minus C की बात करें तो 50 से डिवाइड करने पर हमें यहाँ पर 4 मिलेगा, यानी ये तीनों अगर एक साथ काम करें तो 4 यूनिट प्रति घंटे पानी भरते हैं। अब यहाँ पर देखें कि अगर हम सी की क्षमता की बात करें, सी की क्षमता, अब सी की क्षमता हमें देखो, अब यहाँ से देखो कि तीनों मिलकर कितना कर रहे हैं, 15 यूनिट, 15 यूनिट कर रहे हैं, लेकिन सॉरी 4 यूनिट, तीनों मिलकर कितना, 4 यूनिट प्रति घंटे, लेकिन इन दोनों का ए प्लस बी का कितना होना चाहिए था, 5 यूनिट, यानी सी कितना कम कर रहा है, 1 यूनिट यहाँ से, कि यानी यहाँ से क्या हो जाएगा, 5 माइनस 4 करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, 1 यूनिट, यानी सी की क्षमता कितनी हो गई, 1 यूनिट पर घंटे, कितना पर घंटे, घंटे में दिया गया ना, घंटे में, यानी पर घंटे इतना हो गया। तो अब इसको सी को टाइम कितना लगेगा, सी का टाइम की बात करें तो टाइम की बात करें अगर हम, तो टाइम कितना हो जाएगा, टाइम हो जाएगा 60 अपॉन 1 कर दें तो इक्वल टू 60 घंटे। अब बताओ सी को 60 घंटे लगेंगे, सी को 60 घंटे लगेंगे, लेकिन क्वेश्चन कह रहा है तो टंकी की क्षमता बताओ। अब टंकी की क्षमता बताने के लिए क्या करेंगे, अब एक बात ध्यान देनी होगी कि यहाँ पे सी 45 लीटर प्रति मिनट पानी निकाल रहा है और इस टंकी को कितने देर में खाली कर देगा, 60 घंटे में। तो क्या हम क्षमता निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं कि टंकी की क्षमता देखें तो टंकी की क्षमता टंकी की क्षमता देखें तो क्या हो जाएगा, देखो 60 घंटे हैं। अब 60 घंटे में यानी एक घंटे में 60 मिनट होते हैं, तो 60 घंटे में कितने मिनट हो जाएंगे, 60 इंटू 60। और एक मिनट में कितना पानी निकाल रहा है, 45 लीटर, 45 लीटर। तो इनका अगर हमने ये मल्टीप्लाई कर दिया तो ये हमें क्या मिलेगा, यहाँ से मिलेगा 162,000 लीटर। और यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो I hope आपको सेशन पसंद आया होगा। तो आप इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे उन्हें भी इस वीडियो का लाभ मिल सके।